नमस्कार, गुड इवनिंग एंड राम राम प्यारे साथियों। I hope all are good and तैयारी सब लोगों की अच्छी चल रही है। तो दोस्तों आज क्विकली मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ Indian गवर्नमेंट ने जो प्रमुख operation चलाए हैं अभी रिसेंट पास्ट में, उन सारे operation को मैं एक साथ लेके आया हूँ। 10 से 15 मिनट का वीडियो है दोस्तों, पूरा देखिए। स्पेशली highcourt Ldc के जो छात्र हैं वो देखें, ई ओ आर वाले भी दोस्तों इसको पूरा देखें। करंट में से क्वेश्चंस उठते हैं तो इसमें से भी क्वेश्चन उठेंगे, और अपना टाइम निकाल के एक से दो सेकंड दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलते हैं सीधा दोस्तों, तो बात करते हैं हम पहले अपने सबसे फेवरेट दो जो operation है उसकी बात करेंगे, operation दोस्त। क्या दोस्तों? operation दोस्त के बारे में। अभी रिसेंटली फरवरी में ही ये दो operation हुआ है दोस्तों। कब हुआ है? फरवरी में ही अभी हुआ है दोस्तों, ठीक है। तुर्की के अंदर भूकंप आया था, काफ़ी डेडली भूकंप था, तो उसमें Indian गवर्नमेंट ने जो हेल्प भेजी थी उसका नाम दिया गया था operation दोस्त। तो याद रखिए, तुर्की दोस्त तुर्की है अपना दोस्त है या नहीं है, परंतु तुर्की है। एक टाइम था जब सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ था तो उस टाइम तुर्की को यूरोप का बीमार देश भी कहा जाता था, ठीक है। चलिए अगला दोस्तों, operation Ganga. Operation Ganga, Ganga कहाँ पे बहती है? गंगा उत्तर प्रदेश में बहती है, गंगा यूपी में बहती है। गंगा यू से याद रखिए यूपी, और यू से याद रखिए यूक्रेन। तो यूक्रेन पे जब रशिया ने वॉर डिक्लेयर किया था लास्ट ईयर फेब में किया था, ठीक है, तो उस टाइम दोस्तों जो भारतीय नागरिक फंसे हुए थे उनको निकालने के लिए जो operation लॉन्च किया था उसका नाम रखा गया था Operation Ganga. गंगा यूपी में बहती है, गंगा से याद रखिए यूक्रेन। यूक्रेन में फंसे लोगों को निकालने के लिए गंगा operation लॉन्च किया गया था। इसके लिए दोस्तों एक ट्विटर हैंडल भी जारी किया गया था, उसका नाम क्या रखा गया था ट्विटर हैंडल का? ट्विटर हैंडल का नाम था op Ganga, op Ganga helpline, Ganga helpline, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका एक ट्विटर हैंडल था दोस्तों, ठीक है, ओके। अगला बात करते हैं, तो पहले हमने पढ़ लिया operation दोस्त तुर्की में और गंगा दोस्तों यूक्रेन में फंसे लोगों के लिए, यूपी में गंगा। अब दोस्तों Operation Samundra सेतु, समुद्र है तो Indian नेवी ने किया है, समुद्र मतलब नेवी, समुद्र से रिलेटेड या तो नेवी आएगा, नहीं तो आपका क्या आएगा जो कोस्ट गार्ड है, परंतु समुद्र यहाँ पे देखो Indian नेवी ने किया है। किसने किया है? Indian नेवी ने दोस्तों, ठीक है। तो इसमें क्या किया गया था दोस्तों, Indian नेवी ने कोविड के दौरान, कोविड के दौरान दोस्तों मालदीव में को जो हेल्प भेजी गई थी, मालदीव जो एक देश है छोटा सा, उसको जो हेल्प भेजी गई थी उसका नाम रखा था समुद्र सेतु। क्या नाम रखा था? समुद्र सेतु दोस्तों। और समुद्र सेतु में ही दूसरा दूसरा कौन सा था दोस्तों? समुद्र सेतु टू। समुद्र सेतु टू, इसमें क्या किया गया था? ऑक्सीजन कंटेनर को, ऑक्सीजन कंटेनर को शिफ्ट करने के लिए जो mission रख किया गया था उसका नाम क्या रखा था? समुद्र सेतु टू। सिर्फ समुद्र सेतु देता है तो मालदीव में जो हेल्प भेजी थी, ठीक है, समुद्र सेतु मालदीव के बीच में, और जब समुद्र सेतु टू रखा गया तो ऑक्सीजन कंटेनर को शिपमेंट के लिए। ये शिपमेंट कहाँ से हुआ था दोस्तों? ये फॉरेन से जो हमारे लिए ऑक्सीजन कंटेनर आए थे उनकी बात होगी शिपमेंट, ठीक है, India के अंदर शिपमेंट नहीं हुआ था, फॉरेन से जब बाहर से शिपमेंट आए थे तो ये भी Indian नेवी ने ही किया था दोस्तों, ठीक है। अगला है समुद्र मैत्री। समुद्र मैत्री दोस्तों, समुद्र मैत्री ये भी Indian नेवी ने किया था। कब किया था? 2018 का operation है ये, 2018 में दोस्तों इंडोनेशिया के अंदर भूकंप और सुनामी आया था। इंडोनेशिया के अंदर भूकंप और सुनामी आया था, तो उसमें दोस्तों मदद के लिए जो किया था हमने मैत्री, समुद्र मैत्री की अगर बात करता है तो दोस्तों याद रखिएगा इंडोनेशिया में जो भूकंप आया था उसके लिए किया था 2018 में। परंतु अगर सिर्फ ऑप मैत्री की बात करें तो ऑप मैत्री हमने 2015 में किया था, जब नेपाल में भूकंप आया था काठमांडू के अंदर, तो उस टाइम हमने ऑप मैत्री लॉन्च किया था दोस्तों, उसमें एयरफोर्स गई थी अपनी। इसमें अगर समुद्र मैत्री है तो नेवी गई थी। अगला दोस्तों operation 25, क्या है दोस्तों? operation 25 वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों। इसके अंदर जो आपका पुलवामा अटैक हुआ था 2019, कब हुआ था ये operation भी 2019 में हुआ था। 14 फरवरी 2019 में जब पुलवामा अटैक हुआ था तो उसका जो मास्टरमाइंड था गाजी रशीद, गाजी रशीद जो उसका मास्टरमाइंड था, उसको कैप्चर करने के लिए जो Indian गवर्नमेंट ने operation लॉन्च किया था उसका नाम दिया था operation 25। अगला है दोस्तों, अब बात करेंगे जो आपके आरपीएफ जो चलाता है उनके operations की। आरपीएफ चलाता है एक आपका operation आहट। कौन सा दोस्तों? operation आहट 2022 में स्टार्ट हुआ था दोस्तों। इसमें क्या है, आहट है, ठीक है। तो इसमें क्या है, बच्चों की और महिलाओं की जो तस्करी होती है ना, मानव तस्करी, मानव तस्करी को रोकने के लिए जो चला रहा है operation, उसका नाम रखा गया है आहट। अगर बात कर लें मानव तस्करी सबसे ज़्यादा कहाँ होती है India के अंदर, तो मानव तस्करी सबसे ज़्यादा India के अंदर वेस्ट बंगाल में होती है दोस्तों। और उसके बाद में है छत्तीसगढ़ और फिर है आपका झारखंड। तो ये तीन जगह है जहाँ पे सबसे ज़्यादा मानव तस्करी होती है, तो उनको रोकने के लिए बोला कि आहट बजाओ भाई।
लठ बजाओ मत लिख देना भाई, आहट है, ठीक है। 2022 में आहट किया गया था लॉन्च। उसके बाद में ऑपरेशन अमानत लॉन्च किया गया, ये भी भारतीय रेलवे ने किया है, ठीक है। अमानत किसने लॉन्च किया है? भारतीय रेलवे ने। अमानत नाम से याद रखिए, अमानत क्या होता है? कीमती सामान, यात्री का जो सामान होता है ना, उसकी ट्रैकिंग के लिए लॉन्च किया गया था। तो ये तो आपसे कोई पूछेगा नहीं। अगला है दोस्तों नार्कोस। ये बहुत ही अच्छा नाम लग रहा है मुझे, इंपॉर्टेंट लग रहा है, क्योंकि नार्कोस से जो जनरली लोग या क्या याद कर लेते हैं, जो नारकोटिक्स डिपार्टमेंट है उसने लॉन्च किया होगा, ठीक है, परंतु नहीं, नार्कोस जो है ऑपरेशन नार्कोस दोस्तों, ये भी आपका रेलवे सुरक्षा बल या आपका आरपीएफ जिसकी बात कर सकते हैं हम, रेलवे पुलिस फोर्स जो है दोस्तों, उसने लॉन्च किया था नशीले पदार्थों की तस्करी के लिए। और मानव तस्करी के लिए क्या है? ऑपरेशन आहट। नार्कोस तो नाम से ही पता चलेगा नशीले पदार्थों की, बट आपको याद रखना है रेलवे सुरक्षा बल ने किया था दोस्तों। ऑपरेशन सतर्क क्या किया गया था? ऑपरेशन सतर्क भी किससे था? रेलवे सुरक्षा बल ने किया था, परंतु अवैध तंबाकू और शराब की तस्करी के लिए था। तो रेलवे के तीन तस्करी से रिलेटेड है। ऑपरेशन आहट मानव तस्करी से दोस्तों, नार्कोस जो है ये भी आपका 2022 में चलाया गया था, तो ये किसके लिए था? ये आपका नशीले पदार्थों के लिए था। और ऑपरेशन सतर्क जो था तंबाकू और शराब तस्करी के लिए, ये कब से कब था? 5 से 30 अप्रैल 2022 में चलाया गया था दोस्तों, ठीक है। अगला बात करते हैं ऑपरेशन उपलब्ध। ऑपरेशन उपलब्ध याद रखिए, ऑपरेशन अभी आगे एक और ऑपरेशन पढ़ेंगे, ऑपरेशन उपलब्ध को पहले पढ़ लेते हैं दोस्तों। रेलवे सुरक्षा बल द्वारा रेलवे टिकट की कालाबाजारी पर अंकुश लगाने के लिए, रेलवे टिकट की कालाबाजारी पर अंकुश लगाने के लिए रेलवे सुरक्षा बल ने जो चलाया था उसका क्या नाम रखा गया था? ऑपरेशन उपलब्ध रखा गया था दोस्तों, ठीक है। परंतु जो थंडर ऑपरेशन चलाया था वो भारतीय रेलवे ने चलाया था, भारतीय रेलवे ने चलाया था। जो आपकी रिजर्व टिकट होती है, जो आरक्षित टिकट होती है दोस्तों, उसकी कालाबाजारी को रोकने के लिए, नॉर्मल रेलवे टिकट की कालाबाजारी को रोकने की अगर बात करता है तो ऑपरेशन उपलब्ध, और अगर थंडर की बात कर लेता है तो आरक्षित टिकटों की कालाबाजारी को रोकने के लिए दोस्तों, ठीक है। और अगर थ्रस्ट की बात करें, हम ऑपरेशन थ्रस्ट की बात करें तो ये आपका 2019 में चलाया गया था, 2019 के अंदर चलाया गया था। इसमें क्या था दोस्तों, जो आपकी अनाधिकृत ब्रांड वाली पानी की बॉटल्स हैं, जो मतलब एक नॉर्मल रेगुलर ब्रांड नहीं है, उसकी जो बॉटल्स हैं उनको रोकने के लिए, उनकी बिक्री को रोकने के लिए जो चलाया गया था, तो उसका नाम क्या था? Operation Thrust. तो रेलवे ने कौन-कौन से चलाए हैं? तो रेलवे ने जो रेलवे पुलिस फोर्स है दोस्तों, उसने चलाया है आपका ऑपरेशन आहट मानव तस्करी के लिए, और नार्कोस जो चलाया है वो दोस्तों नशीले पदार्थों की तस्करी रोकने के लिए, और सतर्क जो चलाया है तंबाकू और शराब की तस्करी रोकने के लिए चलाया है दोस्तों। operation उपलब्ध जो चलाया है वो रेलवे टिकट की कालाबाजारी पर रोकने के लिए, और अगर थंडर की बात करें तो वो रेलवे द्वारा चलाया गया है रिजर्वेशन की टिकट जो है उसकी कालाबाजारी को रोकने के लिए दोस्तों। एक और रेलवे का लिख लीजिए आप, मुझे याद आ रहा है मेरी सहेली करके, जो महिला यात्रियों की सुरक्षा के लिए सितंबर 2020 में रेलवे ने लॉन्च किया था दोस्तों, ठीक है। चलिए अगर यहाँ पे देखो आरपीएफ वर्ड बात बहुत बार आ गया, तो आरपीएफ जो है दोस्तों इसकी स्थापना 1957 में हुई थी। उस टाइम दोस्तों आपको इसका वैधानिक बल घोषित किया था, मतलब इसके लिए एक्ट लाया था, वैधानिक बल था, परंतु इसको सशस्त्र बल कब बनाया था? 1985 में इसको सशस्त्र बल बना दिया गया था आर्म्ड फोर्सेज एक्ट के तहत। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों, आपके यहाँ पे ऑपरेशन गरुड़ चलाया है। ये दोनों मैंने सीबीआई के एक साथ लिख दिए हैं, ऑपरेशन गरुड़ और ऑपरेशन मेघ चक्र। ऑपरेशन गरुड़ दोस्तों ड्रग नेटवर्क को ख़त्म करने के लिए चलाया है, ड्रग नेटवर्क को ख़त्म करने के लिए ऑपरेशन गरुड़ चलाया है। और अगर Indian रेलवे की बात करें तो दोस्तों रेलवे सुरक्षा बल ने कौन सा चलाया है? तंबाकू की तस्करी के लिए क्या चलाया था दोस्तों? तंबाकू की तस्करी के लिए जो रेलवे ने चलाया था उसका नाम था ऑपरेशन सतर्क। और जो दोस्तों आपका नशीले पदार्थों या ड्रग्स के लिए मान लो तो उसका नाम क्या था? नार्कोस। पर सीबीआई ने जो चलाया है उसका नाम क्या रखा है? ऑपरेशन गरुड़। याद रखिए ऑपरेशन गरुड़। और ऑपरेशन मेघ चक्र क्या है दोस्तों? ये इंटरपोल की जो सिंगापुर है दोस्तों, सिंगापुर से इनको इनपुट मिला था कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी India के अंदर बहुत बढ़ चुकी है। तो दोस्तों इन्होंने सीबीआई ने ऑपरेशन मेघ चक्र लॉन्च किया है। क्या दोस्तों? ऑपरेशन मेघ चक्र, मेघ चक्र लॉन्च किया। क्या था इसका रीज़न? चाइल्ड पोर्नोग्राफी सर्कुलेट करने वालों का पता लगाना। आप सिर्फ पता लगा के छोड़ना नहीं है भाई, ठीक है। तो ये दोनों ही 2022 में हुए थे। ये भी 2022 में हुआ था, ठीक है, और ये भी सितंबर 2022 में हुआ था दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। सर्द हवा, वेरी सिंपल, आपको पता है सर्द हवा भी है और एक गर्म हवा भी है, दोनों ही बीएसएफ द्वारा चलाया जाता है राजस्थान बॉर्डर पर। और एक बीएसएफ चलाती है operation Sudarshan Punjab and Jammu Kashmir द्वारा, पंजाब एंड जम्मू कश्मीर बॉर्डर पर, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं operation Vanilla. काफ़ी अच्छा नाम लग रहा है सुनने में ना, operation Vanilla नौसेना द्वारा चला गया। किसके द्वारा? Indian नेवी के द्वारा। किसके द्वारा? Indian नेवी के द्वारा। पहले हम Indian नेवी के और कौन कौन से operation पढ़े हैं, तो पहले हमने Indian नेवी के जो पढ़े हैं समुद्र सेतु वन और समुद्र सेतु टू, और एक और पढ़ा था हमने समुद्र मैत्री। ये तीनों Indian नेवी ने चलाए थे कोविड नाइन्टीन के टाइम पे, कोविड नाइन्टीन के टाइम पे चलाए थे दोस्तों, ठीक है। समुद्र सेतु जो है कोविड नाइन्टीन में समुद्र सेतु वन, समुद्र सेतु टू, समुद्र सेतु टू में हमने ऑक्सीजन कंटेनर को लाने के लिए चलाया गया था, ठीक है। चलिए अगला है आपका वनीला। वनीला क्या है दोस्तों? नौसेना नौसेना द्वारा चलाया गया था मेडागास्कर के अंदर 2020। कब दोस्तों? 2020। किस लिए चलाया गया था? तो वहाँ पे एक साइक्लोन आया था, डायना, डायना साइक्लोन आया था, तो उसके अंदर रेस्क्यू के लिए जो operation लॉन्च किया गया था वनीला लॉन्च किया गया था, ठीक है। मेडागास्कर दोस्तों अफ्रीकन रीजन के अंदर में आता है, हिंद महासागर के अंदर एक आइलैंड है, बहुत बड़ा आइलैंड है अफ्रीका महाद्वीप के पास में। Operation संकल्प की बात कर लें तो Operation संकल्प भी दोस्तों आपके किसने चलाया था? भारत की नौसेना ने चलाया था। Operation संकल्प किसने चलाया था? भारत की नौसेना में। कहाँ पे चलाया गया था? अगर Operation संकल्प की बात कर लें तो पारस की खाड़ी में, पारस या फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी के अंदर दोस्तों, ठीक है, ओमान की खाड़ी के अंदर चलाया गया था 2019 में। कब? 2019 के अंदर यह operation चलाया गया था। कहाँ पे? पारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी में। अगला बात करते हैं ऑपरेशन नमस्ते, भारत की सेना ने चलाया था कोविड के टाइम में खुद को सुरक्षित करने के लिए, ठीक है। पूरी दुनिया को सुरक्षित कर रही थी भारत की सेना पूरे जोश के साथ, ठीक है, परंतु अपने आप को सुरक्षित रखना भी जरूरी था, इसलिए दूर से ही नमस्ते करती थी। तो भारत की सेना ने ऑपरेशन नमस्ते चलाया था खुद को सुरक्षित रखने के लिए। कोजीट, कोजीट किसने चलाया था? ये भी भारत की जो मिलिट्री फोर्स थी उसने चलाया था ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए, ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए दोस्तों। वंदे भारत बहुत ही नाम सुना हुआ लग रहा है कि विदेश मंत्रालय द्वारा कोविड नाइन्टीन के समय लोगों को जो एयरलिफ्ट किया गया था उसका नाम क्या रखा गया था? वंदे भारत। तुर्की में जो किया था उसका नाम क्या रखा है? ऑपरेशन दोस्त। और दोस्तों और क्या था? Operation Ganga कहाँ के लिए था? तो Operation Ganga आपको पता है यूक्रेन, यूपी गंगा यूक्रेन। एक दोस्तों यहाँ पे आप लिख लीजिए, अभी मैं बोल रहा हूँ आप लिख लीजिए, Operation devi shakti काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Operation devi shakti आपका 2021 के अंदर जब अफगानिस्तान पे तालिबान ने कब्जा कर लिया था तो उस टाइम जो अपने यात्री थे, अपने जो क्या बोलते हैं उनको, जो भारतीय थे, उनको जो वहाँ से रेस्क्यू किया गया था उसके लिए उसका नाम जो किया गया है Operation devi shakti दिया गया था दोस्तों। ऑपरेशन mission सागर क्या है? तो mission सागर दोस्तों मई 2020 में ये भी कोविड के टाइम पे किया गया था लॉन्च। मालदीव, मेडागास्कर और सेशल्स द्वीप समूह जो है दोस्तों उनके अंदर जो हेल्प पहुंचाई गई थी उसका नाम क्या रखा गया था? Operation mission Sagar.
अगला है दोस्तों परवाह, ये आपसे आई थिंक नहीं पूछेंगे, फिर भी आप याद रख लीजिए। कोचीन एयरपोर्ट पर, कोचीन एयरपोर्ट लिमिटेड द्वारा एयरपोर्ट को बाढ़ से बचाने के लिए परवाह लॉन्च किया। परवाह पानी का प्रवाह होता है तो उसको रोकने के लिए कोचीन एयरपोर्ट ने लॉन्च किया है। ऑपरेशन परिवर्तन, ऑपरेशन परिवर्तन आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा भांग की खेती को रोकने हेतु है। ऑपरेशन परिवर्तन आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा भांग की खेती को रोकने के लिए लॉन्च किया है। अगला याद कीजिए दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है मुझे लगता है जहाँ तक, operation blue freedom. Operation blue freedom कौन है दोस्तों? सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा जो आपके दिव्यांग भाई बहन हैं उनको दोस्तों सियाचिन ग्लेशियर पर ट्रैकिंग हेतु, सियाचिन ग्लेशियर पर ट्रैकिंग के लिए दोस्तों, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका 2019 में हुआ था, 2019 में दोस्तों। और इसके साथ में एक टीम थी सी एल ए डब्ल्यू, तो उस टीम में जो आपके एक्स मार्कोज जो नेवी के कमांडोज होते हैं ना दोस्तों, वो इस टीम के सदस्य हैं। और इसका फुल फॉर्म क्या नाम है? इसका फुल फॉर्म है conquer land air and water. तो इस टीम ने इसको लॉन्च किया गया था 2019 में। अगर मैं बात करूं सियाचिन ग्लेशियर की, तो सियाचिन ग्लेशियर दोस्तों ये आपका कहाँ पे है? ईस्टर्न काराकोरम रेंज जो है, ईस्टर्न काराकोरम रेंज जो है आपकी ट्रांस हिमालय में, वहाँ पे है दोस्तों, ठीक है। इस सियाचिन ग्लेशियर से आपकी नुब्रा नदी निकलती है, नुब्रा नदी निकलती है जो नुब्रा घाटी में बहती है और आगे जाके श्योक नदी के अंदर मिल जाती है। किसमें? श्योक नदी के अंदर। और श्योक नदी दोस्तों सिंधु नदी में मिलती है, ठीक है। तो एक तरह से कह सकते हैं कि इस ग्लेशियर का पानी जो है सिंधु नदी में जाके मिलता है और सिंधु नदी पाकिस्तान में बहती है। सियाचिन ग्लेशियर का एक और फैक्ट याद रखिए, सियाचिन ग्लेशियर जो दोस्तों आपका संसार का दूसरा सबसे बड़ा जो नॉन पोलर क्षेत्र है, दूसरा सबसे लंबा, दूसरा सबसे लंबा जो है आपका नॉन पोलर एरिया है वो सियाचिन ग्लेशियर का है। और पहले की अगर बात कर ले तो कहाँ पे है? पहला आपका फैडचको तजिकिस्तान में है दोस्तों, ठीक है। तो ये सियाचिन का इतना फैक्ट याद रखिए। अगला दोस्तों आपका ओलिविया क्या है? तो ओलिविया दोस्तों आपकी जो इंडियन कोस्ट गार्ड है, तटरक्षक बल या कोस्ट गार्ड बोल सकते हैं, इसने उड़ीसा के अंदर, उड़ीसा के अंदर ओलिव रिडले कछुओं की बचाने हेतु, ओलिव रिडले कछुओं को बचाने के लिए जब इनका फर्टिलाइजेशन पीरियड होता है, ऑलमोस्ट दिसंबर से लेके मई के बीच में इनका फर्टिलाइजेशन पीरियड होता है, तो नवंबर 2020 से मई 2021 के बीच में इसको ऑपरेशन को चलाया था दोस्तों। ऑपरेशन ग्रीन आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा होगा। इनिशियली जब शुरू हुआ था तो इसका नाम क्या था? टॉप, ठीक है, टमाटो, ऑनियन और पोटैटो, टमाटर, आलू और प्याज। परंतु जल्दी ही नष्ट होने वाली 22 कृषि फसलें और इसके अंदर जोड़ दी और इसका नाम क्या कर दिया गया? Operation Green कर दिया गया दोस्तों। क्या कर दिया गया? Operation Green दोस्तों। अब कुछ एक और फैक्ट याद रख लीजिए, आप देवी शक्ति लिख लीजिए, ठीक है दोस्तों, देवी शक्ति अफगानिस्तान वाला तालिबान, ठीक है। चलिए एक आप याद रखिए ऑपरेशन राहत, ऑपरेशन राहत ये आपका 2015 में जब यमन संकट हुआ था ना, यमन में जब संकट हुआ था तो उस टाइम ये ऑपरेशन लॉन्च किया गया था। मैत्री मैं पहले ही बता चुका हूँ, नेपाल में जो भूकंप आया था, नेपाल भूकंप में, उसमें दोस्तों आपका जो लॉन्च किया गया था उसका नाम क्या था? ऑपरेशन मैत्री रखा गया था, ठीक है दोस्तों। तो ये दोस्तों आपके जितने कंप्लीट ऑपरेशन है वो सारे मैंने एक साथ करवा दिए हैं दोस्तों। कल हम पढ़ेंगे जो Indian मिलिट्री ने जो ऑपरेशंस किए हैं उनको, जो Important operation उनके बारे में भी एक बार देख लेंगे। Bye bye, take care and all the best friends.